हेलो दोस्तों, Sociology Classes में आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Karl Marx के बारे में। Karl Marx हमारे सोशियोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट थिंकर है। Karl Marx ने बहुत सारे कॉन्सेप्ट दिए हैं जो हम एग्जाम के पर्सपेक्टिव से भी बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं। आज देखेंगे कि Karl Marx ने कौन से कौन से कॉन्सेप्ट दिए हैं। पहले देख लेते हैं कि हम आज के क्लास में कौन सी कौन सी चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं। पहले देखेंगे historical and dialectical materialism, base and superstructure, modes of production, class structure, theory of surplus value, alienation, stages of revolution और Religion के कॉन्सेप्ट्स के बारे में। ये सारे चीज़ों को मैं आज कोशिश करूंगा कि आप लोगों को क्रोनोलॉजिकली सारे चीज़ें प्रोवाइड करूं ताकि आप लोगों को चीज़ें समझने में आसानी हो और आप एक थ्योरी से दूसरी थ्योरी का लिंकेज जो है, लिंक जो है वो आप लोग अच्छी तरीके से समझ सको। तो चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। हम पहले देखते हैं Karl Marx के मेजर बुक्स के बारे में। वैसे तो Karl Marx ने बहुत सारे बुक्स लिखी है, लेकिन इसमें से हमारा ये जो पांच बुक है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। इनको आप लोग थोड़ी अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना और इनका जो यार यार है ये भी याद रख लेना, क्योंकि एग्जाम में हमें यार वाइज क्वेश्चन पूछा जाता है। अब देखते हैं Karl Marx ने किस तरीके का कॉन्सेप्ट दिया है। Karl Marx मेनली एक जर्मन फिलोसोफर है और जिन्होंने अपने पूरी लाइफ लाइब्रेरी में ही बिताई थी। उन्होंने लगभग उनका ज़िंदगी का 30 साल लाइब्रेरी में बिताया है। इस वजह से उन्होंने बहुत ही अलग-अलग तरीके का चीज़ों के बारे में, कॉन्सेप्ट्स के बारे में बताया है। उनका जो फर्स्ट टीचर थे, यानी कि उनके जो पिता थे, उन्होंने उनको लिबरल और सेकुलर तरीके का चीज़ों के बारे में समझाने की कोशिश की थी। उन्होंने Karl Marx बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टीज से भी जुड़े हुए थे और उनका जो थॉट प्रोसेस है वो बाकी लोगों तक भी पहुंचाने में सक्षम रहे थे। यहाँ पर Karl Marx का दो बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है, एक है the communist manifesto और दूसरा है दास कैपिटल। यहाँ पर कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो ने कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में उन्होंने बताया है कि कम्युनलिज्म क्या है और उन्होंने इसके बेसिस पे एक कम्युनिस्ट पार्टी भी तैयार की थी। और उनका जो दो दूसरा बुक है वो है दास कैपिटल। इसका मेनली तीन वॉल्यूम है जो बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पर उन्होंने बताया था कि कैपिटलिज्म क्या है, कैपिटलिज्म का मेनली कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, ये सारे चीज़ों के बारे में उन्होंने दास कैपिटल में बताया था। यहाँ पर Karl Marx अपने लाइफ में हेगल से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे। उन्होंने हेगल्स को बहुत ज़्यादा फॉलो किया था, लेकिन अपने लेटर लाइफ में उन्होंने हेगल का जो आइडिया है इसको कॉन्ट्राडिक्ट करते हुए अपने बहुत सारे थ्योरीज डेवलप की थी।
हेगल का जो कॉन्सेप्ट था हिस्टोरिकल आइडियलिज्म, इसको कॉन्ट्राडिक्ट करते हुए Karl Marx ने हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म और डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म का कॉन्सेप्ट दिया था। हेगल का जो हिस्टोरिकल आइडियलिज्म है, इसका मेन पर्पस ही है कि हमारा जो आइडियास है, लोगों का जो आइडिया है, यही हमारे सोशल इवोल्यूशन का कारण है। यानी कि हमारे सोसाइटी में जो भी चेंजेस आ रहे हैं ये आइडिया के बेसिस पे ही हो रहे हैं। लेकिन Karl Marx ने कहा था कि हमारे आइडियाज़ के बेसिस पे हमारे सोसाइटी चेंज नहीं होता है। Karl Marx के हिसाब से हमारा जो मटेरियल चीज़ें हैं और इकोनॉमिक जो चीज़ें हैं, इसके वजह से हमारे सोसाइटी में चेंज होता है। इस वजह से उनका हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है हमारे लिए। Karl Marx ने अपने सारे कॉन्सेप्ट को मेनली इकोनॉमी के बेसिस पे ही बताया था। इकोनॉमी ही हमारे सारे चीज़ों का मेन रीज़न है और ये मेनली एक यूनिक कॉजल थ्योरिस्ट है, यानी कि उन्होंने अपने सारे चीज़ों को का जो कारण है वो इकोनॉमी ही बताया था। Karl Marx ने कैपिटलिज्म के बारे में बहुत ज़्यादा बात की थी। हमारा जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है या फिर कैपिटलिज्म है, यही हमारा प्रॉब्लम का मेन रीज़न है। कैपिटलिज्म के वजह से ही Alienation, पोलराइजेशन और रिवोल्यूशन हम देख सकते हैं। Karl Marx ने प्रॉफिट के बारे में बहुत ज़्यादा बात की थी। ये जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट के वजह से ही हमारा जो लेबरर या फिर वेज अर्नर्स है, इनका एक्सप्लॉयटेशन होता है सबसे ज़्यादा। ये मेनली हमारा कैपिटलिज्म में ही होता है। और ये जो लेबरर्स का जो एक्सप्लॉयटेशन है, इसका और एक रीज़न है Surplus Value. ये जो Surplus Value, Alienation, ये सारे चीज़ों के बारे में हम क्लास के आखिर में डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब देखते हैं डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म। डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म यानी कि चीज़ों को दो चीज़ों के द्वंद्व के हिसाब से समझना, कॉन्फ्लिक्ट के हिसाब से समझना। Karl Marx ने कहा था कि हमारा जो भी चीज़ें हैं, हम चीज़ों को डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म से समझ सकते हैं। हमारा सोसाइटी में जो भी चेंजेस आ रही है वो मेनली दो म्यूचुअली ऑपोजिट फोर्सेस की वजह से आ रही है, यानी कि दो फोर्सेस के कॉन्ट्राडिक्शन के वजह से हमारे सोसाइटी में चेंजेस आ रही है। Karl Marx ने हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म का भी कॉन्सेप्ट दिया है। हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म में उन्होंने कहा है कि हमारा जो हिस्ट्री है, इवोल्यूशन ऑफ हिस्ट्री है, ये मेनली मटेरियल चीज़ों के वजह से चेंज हो रही है। हमारा मटेरियल चीज़ें या फिर इकोनॉमी ही मेन रीज़न है हमारे सोसाइटी के इवोल्यूशन में। जो भी चेंजेस हो रही है वो आइडियाज़ की वजह से नहीं हो रही है, वो मेनली हमारे मटेरियल या फिर इकोनॉमिक चीज़ों के वजह से हो रही है।
Karl Marx ने हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म का दो इंटर रिलेटेड एस्पेक्ट्स के बारे में बात की थी। एक है सिस्टम व्यू, दूसरा है डायनामिक व्यू। सिस्टम व्यू यानी कि मटेरियलिस्टिक कॉन्सेप्शन ऑफ सोसाइटी। हमारा ये जो सोसाइटी है ये मेनली प्रोडक्शन के सेंटर में घूमता है, यानी कि इसका मेन पर्पस ही है प्रोडक्शन। प्रोडक्शन के वजह से ही हमारा सोसाइटी में जो भी चेंजेस हम देखते हैं यही मेन रीज़न है। और दूसरा जो व्यू है वो है डायनामिक व्यू। डायनामिक व्यू में Karl Marx ने इवोल्यूशन ऑफ सोसाइटी के बारे में बात की थी कि हमारा जो सोसाइटी है ये किस तरीके से इवॉल्व हुई है। उन्होंने हमारे सोसाइटी का इवोल्यूशन का सिक्स स्टेप की बात की थी। छह ऐसे स्टेप है जिसके थ्रू हमारा सोसाइटी इवॉल्व होता है। पहला है प्रिमिटिव कम्युनिज्म, फिर है एंशियंट सोसाइटी, फिर फ्यूडलिज्म, कैपिटलिज्म, सोशलिज्म और कम्युनलिज्म। प्रिमिटिव कम्युनिज्म यानी कि हमारा जो एंशियंट टाइम पीरियड है जहाँ पर हमारा कोई भी ओनरशिप ऑफ लैंड के बारे में कुछ बात नहीं की गई है, यानी कि वहाँ पर लैंड किसी के पास नहीं है और हर कोई अपने आप में खुश है और लोगों में कोई भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, कोई किसी का शोषण नहीं कर रहा। फिर जब हमारा सोसाइटी उस पीरियड से चेंज होके दूसरे स्टेज में आया, तब आया हमारा एंशियंट सोसाइटी। यहाँ पर कुछ लोग ताकतवर हो रहे थे, ज़्यादा ताकत उनके पास थी और इस वजह से उनके पास प्रॉपर्टी भी ज़्यादा थी। इस वजह से हमारा कॉन्सेप्ट आया मास्टर और स्लेव का। मास्टर्स यानी कि जिसके पास ज़्यादा प्रॉपर्टी थी और स्लेव्स यानी कि जिन जो उनके मास्टर्स के अंडर काम कर रहे थे। फिर हमारा सोसाइटी फिर से चेंज हुआ, तब आया हमारा फ्यूडलिज्म। फ्यूडलिज्म में हम देखते हैं फ्यूडल लॉर्ड और सर्फ का कॉन्सेप्ट, यानी कि जो भी लॉर्ड्स है उनके पास प्रॉपर्टीज़ होती थी और जो सर्फ है उनके प्रॉपर्टीज़ में जाकर काम करते थे और उनका जो भी प्रोडक्शन का कुछ हिस्सा है वो अपने लॉर्ड्स को दे देते थे। फिर फिर से हमारा सोसाइटी चेंज हुआ, तब आया हमारा कैपिटलिज्म, जो Karl Marx का स्टडी का मेन पर्पस है। इसी कैपिटलिज्म को ही उन्होंने स्टडी करके अपने जो भी थ्योरीज है वो थ्योरीज डेवलप किया है। उन्होंने Alienation का थ्योरी, Class Struggle का थ्योरी, Surplus Value का थ्योरी, ये सारे थ्योरी कैपिटलिज्म से ही स्टार्ट होती है। इस वजह से हमारा जो क्रोनोलॉजिकली हम जब चीज़ें समझने की कोशिश करेंगे तो ये कैपिटलिज्म को अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। Karl Marx ने कहा था कैपिटलिज्म में मेनली दो तरीके का क्लास हम देखते हैं, एक है बोर्जुआ, दूसरा है प्रोलेटेरिएट। बोर्जुआ यानी कि जो कैपिटलिस्ट का जिसके पास प्रॉपर्टी है, और दूसरा है प्रोलेटेरिएट जिसके पास कोई प्रॉपर्टी नहीं है। इस वजह से जो बोर्जुआ है वो प्रोलेटेरिएट को बहुत ज़्यादा शोषण करता है, बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयट करता है।
फिर अगर हम कैपिटलिज्म से कभी बाहर आ पाए, Karl Marx ने कहा था कि हमारा कैपिटलिज्म के बाद सोशल सोशल रिवोल्यूशन के बाद हमारा सोसाइटी में सोशलिज्म आएगा और सोशलिज्म के बाद वापस हमारा कम्युनिज्म आएगा। सोशलिज्म यानी कि जहाँ पर हर किसी का इक्वल राइट होगा, जो भी प्रॉपर्टी है, जो भी चीज़ें हैं, हर कोई इक्वली उसमें अपना हक दिखा सकता है। फिर उन्होंने कहा था कि सोशलिज्म के बाद कम्युनिज्म आएगा, जहां पर प्राइवेट प्रॉपर्टी का कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं होगा, जो भी चीज़ें होंगी वो मेनली स्टेट ओन्ड ही होगी। इसी कम्युनलिज्म को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी का तैयार किया था और उसका मेन ही पर्पस ही था कम्युनिज्म एस्टेब्लिश करना। यहाँ पर हम देखते हैं कि कम्युनिस्ट पार्टी जो है यूएसएसआर, फिर चाइना में भी देखा जाता है, लेकिन इसमें भी बहुत सारे ड्रॉबैक्स है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स है, जिसके वजह से कम्युनिस्ट पार्टी भी Karl Marx के जो आइडियोलॉजी है उनको फॉलो नहीं कर पाई। यहाँ पर मैंने एक टेबल दे दिया है, आप लोगों अगर अच्छी तरीके से इसको देखो तो आप लोगों को कम्युनलिज्म, कैपिटलिज्म और सोशलिज्म में डिफरेंस अच्छी तरीके से पता चल जाएगा। Karl Marx ने कहा था society society consist of two parts, यानी कि सोसाइटी को हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं। एक है बेस यानी कि इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर और दूसरा है सुपर स्ट्रक्चर। बेस में जो सोशल रिलेशनशिप है, जो भी आइडियाज़ है, ये मेनली प्रोडक्शन प्रोसेस से जुड़ा हुआ है। प्रोडक्शन प्रोसेस से जो भी चीज़ें डायरेक्टली रिलेटेड है उसको कहा जाता है बेस। और सुपर स्ट्रक्चर वो सारे चीज़ें हैं जो मेनली हमारे प्रोडक्शन प्रोसेस से डायरेक्टली जुड़ा जुड़ा नहीं है, जैसे कल्चर, Religion और पॉलिटिकल पावर। अब बेस या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर में इंफ्रास्ट्रक्चर को हम थोड़ा अच्छी तरीके से देखने की कोशिश करते हैं। बेस और इंफ्रास्ट्रक्चर को हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं, एक है Forces of Production और दूसरा है relations of production. Forces of production में हम मीन्स ऑफ प्रोडक्शन देखते हैं और ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोडक्शन देखते हैं। मीन्स ऑफ प्रोडक्शन यानी कि जो सारे चीज़ें हम यूज़ करके चीज़ें प्रोड्यूस कर सकते हैं, जैसे लैंड, लेबर, मशीन। फिर होता है हमारा ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोडक्शन, जैसे टेनेंसी, वेज लेबर, ये सारी चीज़ें हो जाएंगी हमारा ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोडक्शन। और रिलेशन ऑफ प्रोडक्शन में हम देखते हैं किस तरीके का रिलेशन हम मेनली प्रोडक्शन प्रोसेस में देखते हैं। पहला है relation between man and thing, यानी कि जो भी इंसान है, इंसान के साथ चीज़ों की किस तरीके का रिलेशन है, जैसे इंसान के साथ मशीन या फिर जो भी बुलॉक कार्ट, जो भी चीज़ें प्रोडक्शन प्रोसेस में यूज़ होती है उनका किस तरीके का रिलेशन है। और दूसरी तरीके का रिलेशन हम देखते हैं वो है मैन टू मैन, यानी कि एक इंसान के साथ दूसरे इंसान के किस तरीके का रिलेशन है। जैसे एक अगर हमारा मालिक है तो दूसरा मजदूर है, इनमें भी एक रिलेशन है।
इसलिए हमें जब भी प्रोडक्शन प्रोसेस को समझना है तो बेस का जो ये सारी चीज़ें हैं इनको अच्छी तरीके से समझना है और एग्जाम में इसके रिलेटेड डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं, इस वजह से ये सारी चीज़ों को आप लोग थोड़ी अच्छी तरीके से नोट डाउन कर लीजिएगा। यहाँ पर मैंने सुपर स्ट्रक्चर और बेस के रिलेटेड एक स्ट्रक्चर दिया है, चार्ट दिया हुआ है, आप लोग इसको देखेंगे तो सारे चीज़ें आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। अब देखते हैं फोर मोड्स ऑफ प्रोडक्शन। यहाँ पर हमने पहले देखा है बेस और सुपर स्ट्रक्चर के बारे में। ये जो चीज़ें हैं ये मेनली हमारे प्रोडक्शन प्रोसेस से जुड़ा हुआ है। इसी प्रोडक्शन प्रोसेस को आगे बढ़ाते हुए हम देखते हैं फोर मोड्स ऑफ प्रोडक्शन, यानी कि हमारे सोसाइटी में किस तरीके से प्रोडक्शन प्रोसेस चेंज हुआ है। यहाँ पर Karl Marx ने मेनली चार मोड्स ऑफ प्रोडक्शन के बारे में बात की है, एशियाटिक, एंशियंट, फॉडल और कैपिटलिस्ट। ये चीज़ों के बारे में हमने पहले भी डिस्कस करके रखी है। फिर आता है हमारा Class Structure. अब देखते हैं हमारा कैपिटलिस्ट सिस्टम में किस तरीके का Class Structure होता है। Karl Marx के हिसाब से हमारा जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है वो मेनली दो क्लासेस में डिवाइडेड है, एक है बोर्जुआ, दूसरा है प्रोलेटेरिएट। उन्होंने क्लास को कहा था, क्लास का जो डेफिनेशन है उन्होंने दिया था, class is one's position in the production process, यानी कि किसी भी इंसान का प्रोडक्शन प्रोसेस में जो पोजीशन होता है वही होता है क्लास। उन्होंने दो तरीके की क्लास की बात की थी, एक है बोर्जुआ, दूसरे है प्रोलेटोरिएट। बोर्जुआ जो है उनको हम कहते हैं हैब हैब्स और प्रोलेटेरिएट जो है उनको कहा जाता है हैब नॉट्स। बोर्जुआ के पास ओनरशिप ऑफ प्रोडक्शन होता है, यानी कि जो भी फैक्ट्री है वो बोर्जुआ लोग के पास होता है, और प्रोलेटेरिएट जो है उनके पास कोई भी मीन्स ऑफ प्रोडक्शन नहीं होता है, वो मेनली अपना लेबर सेल कर कर ही अपना गुजारा करते हैं। Karl Marx ने कहा था कि इन दोनों के बीच में भी एक और क्लास है जो है पेटी बोर्जुआ, जिसको कहा जाता है ट्रांजिशनल क्लास, यानी कि प्रोलेटेरिएट से बोर्जुआ तक जाने का जो पीरियड है, जो मिडिल में एक क्लास है, वो होता है पेटी बोर्जुआ। Karl Marx के हिसाब से ये बोर्जुआ और प्रोलेटेरिएट में जो कंटिन्यूअस एंटागनिज्म है, इसके वजह से ही हमारा सोसाइटी में जो कैपिटलिज्म है ये एस्टेब्लिश हुआ है, और हमारा सोसाइटी तभी रन करेगा अगर इनके बीच में कंटिन्यूअसली एंटागोनिज्म हो।
अब यहाँ पर Class Structure के बाद आता है हमारा कमोडिफिकेशन ऑफ लेबर, यानी कि लेबर को किस तरीके से कमोडिटी के हिस तरह यूज़ किया जाता है कैपिटलिस्ट सोसाइटी में। कैपिटलिस्ट सोसाइटी में जो भी चीज़ें हैं मेनली लेबर के द्वारा ही रन किया जाता है। Karl Marx ने कमोडिटी को दो हिस्सों में बांट बांटा था। कमोडिटी यानी कि कोई भी पण्य या फिर कोई भी चीज़, जैसे अगर हम कोई सर्फ ले ले या फिर कोई भी कोलगेट ले ले, ये सारी चीज़ें कमोडिटी है। लेकिन Karl Marx ने लेबर को भी कमोडिटी कहा था। Karl Marx ने कमोडिटी को दो हिस्सों में बांटा था, एक है उसका यूज्ड वैल्यू और दूसरा है एक्सचेंज वैल्यू। यानी कि वो जब खुद यूज़ करेगा चीज़ को, उसको कहा जाएगा यूज़ वैल्यू, उसको यूज़ करते हुए, और एक्सचेंज वैल्यू यानी कि उसके बदले में वो जो चीज़, जो पैसा पाएगा वो हो जाएगा उसका एक्सचेंज वैल्यू। जैसे हमारा जो मोबाइल फ़ोन है, इसका यूज़ वैल्यू भी है और एक्सचेंज वैल्यू भी है। यानी कि हम मोबाइल यूज़ करके क्लास देख रहे हैं या फिर और कोई काम कर रहे हैं, ये हो जाएगा मोबाइल फ़ोन का यूज़ वैल्यू। और एक्सचेंज वैल्यू हो जाएगा अगर हम मोबाइल को सेल करके कुछ पैसे ले ले दूसरे से, उसका हो जाएगा एक्सचेंज वैल्यू। Karl Marx ने कहा था कोई भी कमोडिटी हो उसका मेनली दो तरीके का वैल्यू होता है। लेकिन हमारा जो कैपिटलिस्ट प्रोडक्शन सिस्टम है यहाँ पर लेबर को भी एक कमोडिटी की तरह यूज़ किया जा रहा है। लेकिन ये जो लेबरर्स है या फिर वर्कर्स है, इनका सिर्फ एक्सचेंज वैल्यू होता है, इसका कोई यूज़ वैल्यू नहीं होता है। इसका मतलब जो भी वर्कर है, वर्कर अपना जो लेबर है वो खुद खुद को तो नहीं बेच सकता, यानी कि अगर वो घर में ये सारे काम करे तो उसको पैसा नहीं मिलेगा, और हर रोज़ अगर वो अपने घर में ये सारे काम करे तो उसको इससे कोई प्रॉफिट भी नहीं होगा। लेकिन यही चीज़ अगर वो किसी फैक्ट्री में जाकर काम करेगा तभी उसको पैसा मिलेगा, उसके एक्सचेंज में उसको कुछ पैसा मिलेगा। इसको ही कहा जाता है एक्सचेंज वैल्यू। Karl Marx के हिसाब से जो भी लेबरर्स या फिर वर्कर्स थे उनका सिर्फ एक्सचेंज वैल्यू था, उनका कोई यूज वैल्यू नहीं था। इस वजह से जो भी प्रोलेटेरिएट थे वो बोर्जुआ से बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट होते थे, उनको पैसा कम दिया जाता था और ज़्यादा घंटे काम किया करवाया जाता था। फिर यहाँ से ही आता है हमारा theory of surplus value. Surplus value क्या है? Surplus value is equal to the new value created by workers in excess of their own labor cost, which is appropriated by the capitalist as profit when products are sold. यानी कि Surplus Value एक ऐसा नया वैल्यू है जो अपने जो भी लेबर है वो अपना एक्स्ट्रा लेबर पावर देकर उस चीज़ को बनाता है।
जैसे अगर कोई इंसान एक कोई भी अगर वर्कर ओवर टाइम काम करे, वो जो चीज़ है वो कैपिटलिस्ट अपने हिसाब से ले लेते हैं। एक्स्ट्रा जो काम करते हैं वो कैपिटलिस्ट अपने पास रख लेते हैं वो सारे पैसा। इसी की वजह से जो कैपिटलिस्ट है वो लोग प्रॉफिट में रहते हैं और जो भी प्रोडक्ट होता है वो मेनली ये Surplus Value की वजह से ही कैपिटलिस्ट को ज़्यादा प्रॉफिट देती है। यहाँ पर Karl Marx ने दो तरीके का Surplus Value की बात की थी, एक है एब्सोल्यूट Surplus Value और दूसरा है relative surplus value. Absolute surplus value यानी कि जो वैल्यू डायरेक्टली क्रिएट होता है, यानी कि किसी भी इंसान को ज़्यादा टाइम तक काम कराना। अगर कोई इंसान नॉर्मली आठ घंटे तक काम करता है, अगर उसे दस घंटे तक काम कराया जाए तो जो एक्स्ट्रा दो घंटा वो काम करता है उसको कहा जाता है एब्सोल्यूट Surplus Value. और जो रिलेटिव Surplus Value है, रिलेटिव यानी कि अगर वो कम टाइम में ज़्यादा काम करे तो उसको कहा जाएगा रिलेटिव Surplus Value. यानी कि कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा वो प्रोड्यूस कर रहा है लेकिन वो मेनली काम आठ घंटे तक ही कर, कर रहा है, लेकिन वो चीज़ें ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है, जिसके वजह से जो भी एक्सेस चीज़ें तैयार हो रही है वो कैपिटलिस्ट प्रॉफिट के तरह अपने पास रख लेता है, जिसके वजह से कैपिटलिज्म चलता है और कैपिटलिस्ट लोग ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। फिर आता है हमारा Alienation का कॉन्सेप्ट। ये जो Surplus Value है, Surplus Value के वजह से ही हमारा मेनली Alienation आता है। Alienation क्या है? Alienation is the estrangement of individuals from one another और from a specific situation और प्रोसेस। Alienation एक ऐसा एस्ट्रेंजमेंट है, यानी कि दूर चले जाना है किसी भी इंसान से या फिर किसी भी प्रोसेस या फिर सिचुएशन से। Karl Marx ने चार तरीके का Alienation की बात की थी कि हमारा जो कैपिटलिस्ट प्रोडक्शन सिस्टम है यहाँ पर हम मेनली चार तरीके का Alienation देखते हैं। पहला है alienation from the product of labour. अगर कोई भी इंसान कुछ भी प्रोड्यूस करे तो वो प्रोडक्ट वो लेबर अपने पास नहीं रख सकता। अगर कोई लेबर एक गाड़ी तैयार करे तो वो अपने पास नहीं रख सकता है, यानी कि वो, वो अपने प्रोडक्ट से ही एलिनेट हो जाता है। फिर होता है Alienation फ्रॉम सेल्फ या फिर ह्यूमन पोटेंशियल। वो किसी भी फैक्ट्री में जाके कोई इंसान अपना क्रिएटिविटी नहीं दिखा सकता है, उसे वही काम करना पड़ेगा जो उसका मालिक कह रहा है या फिर उस प्रोडक्शन प्रोसेस में उसके जिस जगह पर ज़रूरत है। इस वजह से वो अपने आप को ही खो देता है उस प्रोडक्शन प्रोसेस में। फिर होता है alienation from the production process.
फिर जो भी प्रोडक्शन प्रोसेस है उसमें उसका कोई हाथ नहीं होता है, वो एक मशीन की तरह बन जाता है जो प्रोडक्शन प्रोसेस में अपने आप को टिकाए रखता है। फिर होता है alienation from the species being और फेलो वर्कर्स। जो भी इंसान कुछ कोई फैक्ट्री में काम कर रहा है तो एक दूसरे के साथ फीलिंग के साथ जुड़ा हुआ नहीं होता है। सभी अपने आप के काम करने के लिए यहाँ पर आता है और काम करने के बाद वापस अपनी जगह पर चले जाते हैं। यहाँ पर एक दूसरे जो भी वर्कर्स हैं उनके साथ उसका कोई फीलिंग अटैच नहीं होता है। फिर होता है हमारा स्ट्रक्चर या फिर स्टेप्स ऑफ रिवोल्यूशन। यहाँ पर ये जो रिवोल्यूशन है इसके बारे में Karl Marx ने बहुत ज़्यादा बात की थी। Karl Marx ने कहा था कि ये जो कैपिटलिज्म है, कैपिटलिज्म का जो ऑपरेशन है, इसके वजह से एक टाइम ऐसा आएगा कि लोग इसको रिवॉल्व करेंगे और रिवोल्यूशन ला के इस कैपिटलिज्म के रिवोल्यूशन के द्वारा इस कैपिटलिज्म को ख़त्म करेंगे और सोशलिज्म लाएंगे। यहाँ पर Karl Marx ने पांच स्टेप्स दिए थे जिसके वजह से हमारे सोसाइटी में रिवोल्यूशन आएगा। पहला है क्लास इन इटसेल्फ, यानी कि जो भी लोग हैं वो अपने आप में ही एक क्लास बन जाता है। यानी कि यहाँ पर क्लास इन इटसेल्फ में क्लास का कोई कॉन्सेप्ट मेनली होता ही नहीं है। हर कोई फैक्ट्री में आता है, अपना काम करता है और वापस चला जाता है। फिर होता है क्लास कॉन्शियसनेस, यानी कि यहाँ पर लोग अपने आप को आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि वो कौन सी क्लास से बिलोंग करते हैं। एक होता है कैपिटलिस्ट क्लास और दूसरा होता है वर्किंग क्लास। जो भी वर्किंग क्लास के लोग हैं वो अपने आप को एक ग्रुप में पाते हैं, उनका एक कॉन्शियसनेस बिल्ड होता है जिसके वजह से वो समझ सकते हैं कि वो लोग वर्किंग क्लास से बिलोंग कर रहे हैं और वो लोग एक्सप्लॉयट हो रहे हैं। फिर होता है क्लास फॉर इटसेल्फ। इस टाइम पे आकर जो भी वर्किंग क्लास के लोग हैं वो लोग इकट्ठा हो जाते हैं कि वो लोग एक जो क्लास फॉर्म कर रहे हैं वो सिर्फ क्लास कॉन्शियस नहीं कि उसके दिमाग में नहीं है, लेकिन वो लोग एक ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म कर रहे हैं और यहाँ पर क्लास फॉर इटसेल्फ तैयार हो रहा है। फिर आता है क्लास कॉन्फ्लिक्ट। यहाँ पर जो भी वर्किंग क्लास है वो लोग कैपिटलिस्ट क्लास के साथ एक कॉन्फ्लिक्ट में जुड़े हुए होते हैं, यानी कि एक दूसरे के ऑपोजिट में जाकर बात कर रहे होते हैं, अपने एक्सप्लॉयटेशन की बात कर रहे होते हैं और यहाँ पर जो भी सिस्टम चल रहा है इस सिस्टम में चेंज की बात कर रहे होते हैं। क्योंकि जो भी वर्किंग क्लास है वो नंबर्स में सबसे ज़्यादा है, कैपिटलिस्ट के मुकाबले बहुत ज़्यादा नंबर्स में है। इस वजह से वो लोग बाद के स्टेप में रिवोल्यूशन लाएंगे। रिवोल्यूशन यानी कि चेंज लाएंगे, जहाँ पर कैपिटलिस्ट जो लोग हैं वो लोग प्रॉपर्टी को ओन नहीं करेंगे, जो भी वर्किंग लोग हैं, वर्किंग क्लास है, वो ही मेनली रूलर की जैसे काम करेंगे। यानी कि यहाँ पर चीज़ें हर किसी में इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाएगा।
Karl Marx ने कहा था ये जो रिवोल्यूशन है इसको प्रिवेंट करता है फॉल्स कॉन्शियसनेस, यानी कि अगर कोई फॉल्स कॉन्शियसनेस हो तभी रिवोल्यूशन प्रिवेंट हो सकता है। जो कैपिटलिस्ट लोग हैं वो मेनली फॉल्स कॉन्शियसनेस क्रिएट करते हैं वर्किंग क्लास में ताकि वो रिवोल्यूशन को रोक सके, जैसे रिलीजियन को यूज़ करके या फिर पॉलिटिक्स को यूज़ करके फॉल्स कॉन्शियसनेस क्रिएट करना कि आप लोग बहुत अच्छे हो, आपका जो सिचुएशन है वो बहुत ही बेहतर है। इस तरीके का फॉल्स कॉन्शियसनेस क्रिएट कर कर ही जो कैपिटलिस्ट लोग हैं वो लोग रिवोल्यूशन को रोकते हैं। अब देखते हैं Karl Marx का concept of religion. Karl Marx ने Religion को मेनली क्रिटिसाइज किया है। उन्होंने बहुत ही Religion को बहुत ही क्रिटिसाइज करते हुए अपने थ्योरीज की डेवलप की थी। Karl Marx ने कहा था ये जो Religion है ये मेनली मैन मेक्स Religion, यानी कि इंसान Religion को तैयार करता है, Religion इंसान को तैयार नहीं करता है। और ये जो Religion है यही हमारा फॉल्स कॉन्शियसनेस का कारण है, यानी कि ये जो हमारे अंदर एक कॉन्शियसनेस तैयार की जाएगी कि आप बेहतर पोजीशन पे हो, भगवान ही आपको देख रहा है, आप पिछले जन्म में कुछ बुरे काम कर रहे किए रखे हो तभी आप आजकल यहाँ पर इस सिचुएशन में हो। ये सारे जो कॉन्शियसनेस है, ये सारे जो फॉल्स कॉन्शियसनेस है, ये मेनली Religion ही क्रिएट करता है। और ये जो Religion है ये मेनली जो भी लोग पावर पे होते हैं वो ही कंट्रोल करते हैं। Karl Marx ने कहा था कि Religion एक इल्यूजन है जो हमें ओरिजिनल जो हमारा सिचुएशन है उसको देखने में प्रॉब्लम क्रिएट करता है, यानी कि सोसाइटी जिस तरीके से चल रहा है एज it is चलने में हमारा Religion का बहुत ज़्यादा हाथ है। Religion एक इल्यूजन है। Karl Marx ने Religion को Opium of People या फिर ओपियम ऑफ मासेस की भी बात की थी। उन्होंने कहा था कि ये जो Religion है ये एक ओपियम है। ओपियम यानी कि एक सिडक्टिव ड्रग जो अगर कोई भी इंसान ले तो उसको नशा हो जाता है और वो दूसरे ही एक दुनिया में खोया हुआ होता है, यानी कि उसको लगता है कि दुनिया सब कुछ, दुनिया में सब कुछ अच्छा हो रहा है, मेरे साथ भी जो अच्छा हो रहा है वो भी एक अच्छा ही हो रहा है। <clears throat> यानी कि Karl Marx ने Religion को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया है। Karl Marx ने Religion को कहा था कि religion is an instrument of operation, यानी कि जो भी लोग पावर में हैं वो लोग Religion को इंस्ट्रूमेंट ऑफ ऑपरेशन की तरह यूज़ करते हैं। जो भी लोग पावर में होते हैं वो लोग Religion को कंट्रोल करते हैं और Religion के द्वारा लोगों तक इस तरीके का थॉट प्रोसेस पहुंचाने की कोशिश करते हैं ताकि वो लोग उनको ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर सके और ऑप्रेस कर सके।
जैसे लोगों तक, लोगों का जो सोचना है कि हम जो भी सिचुएशन में है इसका जिम्मेदार भगवान है, भगवान ही हमारा भला करेगा, इस तरीके का जो सोच है इसके वजह से ही कैपिटलिस्ट लोग मेनली रूल कर पाते हैं और लोगों में जो रिवोल्यूशन का भावना है वो भी कम हो जाता है। मैंने आज के क्लास में आपको Karl Marx का जो भी कॉन्सेप्ट है सारे कॉन्सेप्ट को अच्छी तरीके से समझाने की कोशिश कर की है। फिर भी हम यहाँ पर आखिर में चीज़ों को थोड़ा समराइज़ कर लेते हैं कि हमने चीज़ों को किस तरीके से स्टडी किया। पहले हमने देखा था कि Karl Marx का हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म और डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म। Historical materialism में हमने देखा था कि हिस्टोरी में किस तरीके का मटेरियल चीज़ों के वजह से या फिर इकोनॉमिक चीज़ों के वजह से हमारा सोसाइटी इवॉल्व होता है। फिर बेस एंड सुपर स्ट्रक्चर, यहाँ पर बेस में हमने देखा था कि बेस जो है वो प्रोडक्शन प्रोसेस में जो भी चीज़ें डायरेक्टली रिलेटेड है उसको कहा जाता है बेस, और जो सुपर स्ट्रक्चर है वो हमारे प्रोडक्शन प्रोसेस से डायरेक्टली रिलेटेड जो सारी चीज़ें नहीं है वो है सुपर स्ट्रक्चर। फिर आता है हमारा modes of production. Modes of production में हम मेनली चार तरीके का मोड्स ऑफ प्रोडक्शन देखते हैं। फिर देखते हैं हम अपना Class Structure. का Class Structure में हम दो तरीके का क्लास देखते हैं, एक है बोर्जुआ, दूसरा है प्रोलेटेरिएट। फिर आता है हमारा कोमोडिफिकेशन ऑफ लेबर, यानी कि जो भी कैपिटलिस्ट सिस्टम है या फिर कैपिटलिज्म है, यहाँ पर लेबर को एक कोमोडिटी की तरह यूज़ किया जाता है जिसका सिर्फ एक्सचेंज वैल्यू होता है लेकिन कोई यूज़ वैल्यू नहीं होता है। फिर आता है हमारा Theory of Surplus Value. यहाँ पर लेबर को किस तरीके से एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, जो भी एब्सोल्यूट Surplus Value है या फिर रिलेटिव Surplus Value है वो क्या है, और ये सारे चीज़ें जो लेबरर्स है उसको एक्सप्लॉइट करने में किस तरीके से यूज़ किया जाता है, इसके बारे में हमने यहाँ पर स्टडी की है। फिर हम देखते हैं Alienation के बारे में, जहाँ पर चार तरीके का Alienation की बात करते हैं जो हमारा कैपिटलिस्ट प्रोडक्शन सिस्टम से जुड़ा हुआ है। फिर हमने स्टडी की है stages of revolution. Stages of revolution में हम मेनली पांच स्टेजेस देखते हैं जिसके वजह से हमारा सोसाइटी में या फिर कैपिटलिस्ट जो सोसाइटी है वहाँ पर रिवोल्यूशन आएगा और फिर वापस सोशलिज्म एस्टेब्लिश होगा। फिर आखिर में हमने देखा है थ्योरी ऑफ Religion के बारे में, Karl Marx ने Religion के बारे में किस तरीके का बात की है। मैंने पहले भी Karl Marx का Alienation और Surplus Value के ऊपर एक क्लास लिया हुआ है और Religion के ऊपर भी एक क्लास लिया हुआ है। ये सारे चीज़ें मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा, लिंक दे दूंगा ताकि आप लोगों को चीज़ें ढूंढने में आसानी हो। अगर आज का क्लास अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. और कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताना कि क्लास कैसा लगा। तो मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।